शिरी अमिश्या जी मैं आपको आमंत्री करता हूँ और कारे करता है एक बार उनका स्वाज़त करें मेरे साथ बोलिए भारत मता की क्यों भई दिल्ली वालों की आवाज को क्या होगा है एसी प्रचंड आवाज से बोलिए कि नागरिक्ता कानून संसोधन का जो विरोध कर रहे हैं उनके कान के परदे फट जाएं मेरे साथ दोनों हाथ उगाईए डिल्ली में सरकार बनाने के संकल्प की मुठी बिंचिये और प्रचंड आवाज से बोलिए भारत मता की मंच पर उपस्तित हमारे भारतिय जन्ता पार्टी के कारकारी अध्यक्स भाई जगत प्रकाश नड़ा जी डिल्ली प्रदेश भारतिय जन्ता पार्टी के लोगप्री अध्यक्स भाई मनोत तिवारी जी हमारे प्रभारी स्याम जाजू जी हमारे चुनाव प्रभारी प्रकाश जावडेकर जी हरदिप पूरी जी नित्यानन राय जी भाई विजय गोयल जी श्री सिद्दार्धन जी अनिल जैन जी दुश्यत गोतम जी हर्षवदन जी, तरून चूग जी, विजेंद्र गुप्ता जी, प्रवेश बर्मा जी, हमारे सांसद हंसराज जी, रमेश विदूरी जी, आर्पी सिंग जी, मिनाथ सी लेखी जी, गौतम गंबीर जी, राजेश भाटिया जी, कुल जी चहल जी, महेश गिरी जी, और आज, दिल्ली के हर बूत से, आये हुए, मेरे जान से भी ज्यादा प्यारे, कारेकता भाईयों और बेहनों, मित्रो आज, आज ये ध्रस्ट बता रहा है, कि फ्यरवरी के अंट में, दिल्ली में किसकी सरकार बनने वाली है, ये ध्रस्ट बता रहा है, आज मेरे सामने, मीडिया के मीत्र याँ खड़े हैं, मैं सब को कहना चाहता हूँ, कि वही ये जन्ता नहीं है, हमने दिल्ली की जन्ता को यहां नहीं बुलाया है, बूट के मेरे चुनन्दा सैनापती को बुलाया है, जो चुनाव लड़ने वाला है। और ये जो माहौल है, पूरे ताल कटोरा स्टेडियम के अंदर, वो बताता है, कि हमने तेरा अजार साथ सो पचास मुथों से चुन चुन कर, चेर जैसा दिल रखने वाले कारे करताओं को यहां एक अत्रिस की आज़े। मित्रों मीडिया वाले जहां पर भी मैं जाता हूँ, वहां पूछते हैं, डिल्ली में क्या होगा। मैं आज आप सब के सामने जवाब दे देता हूँ, डिल्ली में नरेंद्र मोदी जी के नेत्रुत में भरतिये जन्टा पार्टी की सरकार बनने वाले हैं। ये मीडिया वाले, मीडिया के मित्र, मुझे ये भी पुत्ते हैं, के मित्भाई अधार क्या है। लास्ट टाइम तो आपको यहां बहुत खराब बुरी तरह से आप भारत है। मैं उनको कहना चाहता हूँ कि जहां सा कोई किसी को एक ही बार दे सकता है, बार बार नहीं दे सकता है। एक बार केजरिवाल जी ने दे दिया, उसके बाद में नगर निगम के चुना हुए, आप पार्टी का सुपड़ा साफ हो गया। उसके बाद में दोजार उन्नीस के चुना हुए, दिल्ली के तेरा हजार साथ सो पचास बुथों में से, बारा हजार चौसट बुथ पर भारतिय धन्ता पार्टी का जंडा फराने का काम मेरे कारे करताओं ने किया है। 88 प्रतिसत बुथों पर भारतिय धन्ता पार्टी ने विजय प्राप्ट करी है। मैं आज कहना चाहता हूँ, दिल्ली के चुनावी तियास में एक रेकोर्ड है रेकोर्ड, किसी पार्टी ने 88 प्रतिसत बुथों पर चुनाव जीता है। और 56 प्रतिसत से ज्यादा सीटे मिली साटों के साथ हमारे सांसरदाज यहां बैठे हैं, जन्ता का असिरवाद प्राप्ट करकर जीते। दो लाग, तीन लाग, चार लाग, पांच, पांच लाग के मार्जिन से जीते। और आज यही कारे करता जिनोंने MCD भी जीताया, लोग सभा भी जीताया, आज मेरे सामने खड़े हैं और मैं मीडिया के मित्रों को कहना चाता हूँ, कि हा, मैं उनके भरों से कह रहा हूँ, कि दिल्ली में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनने जारे हैं। मित्रों, चुनाओ, बाकी दलों के लिए हो सकता है, कि बाकी दलों के लिए चुनाओ, सत्ता अप्राप्ट करने का साधन हो, भारतिय जन्ता पार्टी, लोक्तंतर में विस्वास करने वाली पार्टी। हम मानते हैं, कि चुनाओ लोक्तंतर का महोचस्व होता है। एक मौका है, भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरताओं के लिए, दिल्ली के घर घर जाना हर नागरिक को मिलना और हमारी बात, हमारी विचारदारा, हमारे सरकार के किये हुए काम को उन तक पहुँचाना मैं आपको कहता हूँ, मैं दुनिया के बहुत सारे देशों के लोकतंत्र का भ्यास करा है मैं आप कहता हूँ, कि भारत का लोकतंत्र दुनिया में सबसे मजबूत लोकतंत्र है, मजबूत लोकतंत्र है और उसको आगे बढ़ाने के लिए, आज मेरे सामने भारतिये जन्ता पार्टी के कारेकताओं की जो फोच खड़ी है मैं उसका अहवान करने आया हूँ, कि चुनाव सभावों से नहीं लड़ना है चुनाव घर-घर जाकर लडना है, चुनाव छोटी-छोटी महला मीटिंग करकर लडना है और मैं आज आपको कह देता हूँ, महला मीटिंगों की सुरुआत, मैं स्वयम करने जा रहा हूँ मैं ही पार्टी के जगसे नाते, पाटा सो, देड़ सो, दो सो लोगों की मीटिंग लेने की सुरुआत करूंदा और जितने नेता बेठे हैं, जितने कारे करता है, जिला अध्यक्स है, मंदल अध्यक्स है, काउंसिलर है, विधाय संसद रहे चुके कारे करता है सब को मैं अपील करना चाहता हूँ, कि एक भी व्यक्ति दिल्ली का न छुप जाए, जिसके पास नरेंद्र मोधी का फोटो और कमल का निसान लेकर भारतिय जन्ता पार्टी का कारेगता ना जाए मोधी जी ने भारत माता के एक सच्चे सपूत नाटे पांच साल में जो काम किये है वो लेकर हमने घर घर जाना है मित्रों दिल्ली के चुनाव का मुद्दा क्या है देर सारे मुद्दे हैं मगर दिल्ली में एक चर्चा बहुत चल रही है कि वह ये चुनाव तीन महिने की सरकार वाला चुनाव है या साथ महिने की सरकार वाला चुनाव और मित्रों चुनाव साथ महिने की सरकार वाला लड़ना चाहिए मैं दिल्ली की जन्टा को भी कहता हूँ, साट महिने पहले आपने एक सरकार चुल दी आप पार्टी की, उसके पहले दस-पंदरा साल तक कॉंग्रेस पार्टी की, इन्होंने क्या किया, जरा हिसाब मागे उनसे, अभी अभी जन्टा के कल्यान के सारे पैसे, अकबारों में अड़टाइज में देख रहे हैं, स्रिमान केजरिवाल का बड़ा बड़ा पोटो हम देख रहे हैं, यह सुरू कर दिया, वो सुरू कर दिया, यह कर दिया, बदाईओ, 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 हो जेरा अब पांच साल के बाद शुरू कर रहे हो आपको भी मालूम ये समाप्त नहीं करना है मैं दिल्ली की जनता को कहना चाहता हूँ पांच साल से सरकार चली उसने क्या किया ये आपको हिसाब मांगना चाहिए केजरिवाल से अभी ये जो कह रहे हैं वो सारी चीजें उनको भी मालुम है पूरी नहीं करनी है इसलिए कह रहे हैं मित्रों जहां तक नरेंद्र मोधी का मोधी सवाल है हमने कहा था हमने कहा था कि अनधिकृत को अधिकृत बनाएंगे लोगों को अपने घर का मालिक बनाएंगे दोजार उन्नीस में कहा था उन्नीस समाप थोते हुते इस सरदार हर्दिक सिंग्पूरी यहां बेठे है मोधी जी ने उनको आदेश दिया और उन्होंने अनधिकृत को अधिकृत बनाने की सुरुवात कल रदिश्ट्री करकर कर दी मैं कहना चाहता हूँ भार्थ ये जन्ता पार्टी के कारकरताओं को अनधिकृत कोलोनिय के 40 के 40 लाग लोगों तक आप जाईए और बताईए कि नरेंदर मोधी ची ने ची नहीं कर दिया कोंगेस्ट की सरकारे उनके गाउपर मरहं नहीं लगाती है । नरेंदर मोधी सरकारायी राधनासिंग्रू मंत्री हर परिवार को धुन धुन कर 5 लाग का मुवाउदा देने का काम ये भार्थिय जन्ता पार्टी की नरेंदर मोधी सरन्काराणी और जो दोसीचे वो भागते भीरते जे उनको पकड़ कर जेल की स्टलाकों के पिछे तीहाड में भेजने का काम भी नरेंद्र मोधी सरकार ने कुछा। नड़ा जी ने कहा प्रजान मंत्री पीएम जय योधना आई समान भारत योधना भी लागू नहीं होने दी। फिर भी 35,000 जुग्गी जोपडियों के स्थान पर पक्का मकान देने का वादा नरेंद्र मोधी जीने निभाया। अत्रीक बनेंगे उनको वहाँ पक्का मकान मिलेगा अत्रीक 184 जुग्गी समू को भी हम करेंगे। द्वारका में भारत बनना पार्क बनाया साइक्ल ट्रेक बनदा है। अम्दाबाद में आपने साबरमती रिवर फ्रंट देखा होगा। ऐसा ही यमुना का रिवर फ्रंट जमना जी के किनारे बनदा है। मैं मेरे पुरुआन चलके भाईयो बेनों को कहना चाता हूँ। एक पार यमना जी पर अगर रिवर फ्रंट बन जाता है। छट पुजा करने के लिए आपको कोई अस्थाई सेज की जरूरत में ही पड़ेगी। लाखो लाखो लोग वहाँ छट पुजा कर पाएंगो। मित्रो मेट्रो को बढ़ाने का काम किया। 116 किलोमिटर नई लाइने बिचाई। करीब 70 किलोमिटर नए रूट और बना रहे हैं। 112 किलोमिटर का लोकारपन किया जा गया है। लगबग 11,000 करोड उप्या इसके लिए करा। अमरूत प्रकल्प के तहट 18 पकल्प 802 करोड के करें। NTPC का थर्मल प्लांट बाहर निकालकर हवा को सुद्ध करने के लिए बड़ा काम किया। रैपीड ट्रांस्पोर्ट रेली उदना पर काम किया। डीडिये ने लेंड पुलिक पास करकर बहुत बड़ा काम किया। असी घाओं को सहरी घाओं का दर्जा दिया। असी घाणों में बिजली पानी की सुभीदाय भी पहुँचाई। धेर सारे काम करें। स्मार्ट सिटी, स्वच भारत मिशन, अन्तियोदय मिशन, प्रधानमंती आवास योदना अर्बन, रदय, रेरा कानून, धेर सारे काम करें। मैं केजरी वालधी को पूछना चाहता ह। हम तो हमारे काम लेकर जाएंगे। मगर भईया केजरी वाल, आपने क्या किया जराई हिसाब किताब बताईए तो। आपने कहा था, वी स्कॉलेज बनेगी, मैं दुर्बीन लेकर ढूंड रहा हूं, कॉलेज कहां गई, मालूम नहीं पड़ती। पाँच हजार से ज़्यादा स्कॉल बनाने वाले थे, मैं चस्मा चड़ा कर देख रहा हूं, स्कॉले कहां गई, मालूम नहीं पड़ता है। अस्पताल बलाने की बात करी थी, अंत में एक मॉडेल का फोटो दिल्ली वारों को देखा दिया, दिल्ली वालों को जहां सा देना आप चाहते थे। जोग न होने के बाद में। युवा, फ्री वाइफाई की रहा देख रहे हैं, 15 लात CCTV कैमरे लगने थे, उसकी भी रहा देखते हैं, अनुबंदि सिख्षक को पक्का करना था, अनुबंदि कर्मचारियों को पक्का करना था, उसकी भी रहा देख रहे हैं, प्रदूशन कम करने की चगे प्रदूशन आपने बढ़ा दिया, और हम जो देना चाहते थे, उसमें भी आप रुकावट बने हो, केजरिवाल जी, दिल्ली की जन्ता अब आपको जान गई, मित्रों अभी अभी प्रदान मंत्री जी, केजरिवाल ने जन्ता को गुमरा करकर, कॉंग्रेस पार्टी ने विशेज कर, राहूल बाबा और प्रियंका वाडरा ने जन्ता को गुमरा करकर, दंगे करवाने का काम किया है, मैं दिल्ली की जन्ता को पुछना चाहता हूं, क्या आप चाहते हैं, कि ऐसी सरकार आए, जो दिल्ली में अपनी रादनिती के कारण दंगे कराए, और क्या बुरा ही ऐसी यह हैं, मैं आज सारे कारकरताओं को पुछना चाहता हूं, मुझे बताओ, पकिस्तान, अफगानिस से जो धलीप सरनार्ति है गरीप सरनार्ति है शीख सरनार्थि हैं उनको नागृतिун का मिलनी चाहिए और जोर से बोलो मिलनी चाहिए और नहीं मिलनी चाहिए कि 70 kan सब्सक्र शाल से महात्मा गांदी के वाड़ा था कि आपने पुरा नहीं किया, आप में हिम्मत नहीं थी, नरेंद्र मोदी जी ने पुरा किया, आप देश की माइनोरिटी को भड़का रहे हो, क्या आपकी नागरिक्ता चली जाएगी, मैं माइनोरिटी के भाई और वेनों को कहना चाहता हूँ, तो CAA से किसी भी देश की माइनोरिटी नागरिक्ता जाई नहीं सकती, क्योंकि CAA में नागरिक्ता लेने का प्रावधान ही नहीं, मगर मित्रों, मैं बड़े दूख के साथ बताना चाहता हूँ, इन लोगों ने एक जुट का पुलिंदा रहे हैं, पाकिस्तान में कहां, अत्याचार हो रहा हैं, अरे केजरिवाल, आँख खोल कर देख लो, राहूल जी, सुनिया जी, आँख खोल कर देख लो, परसोही, नानकाना साब के से पवीत्रस्तान पर हमला करकर, सीख भाईयों को आतंकित करने का काम पाकिस्तान ने करा हैं, यह जवाब है, उन जारे लोगों को, जो C.A.E. का विरोट कर रहे हैं, मुझे बताइए, कल को, नानकाना साब पर जिन पर हमला हुआ, वो सीख भाईयों यहां है, तो कहा जाएं वो, बारत में आएंगे, या कहा जाएंगे, मित्रो, यह लोग जूट फेलाने, भारतिय जन्ता पार्टी के कारकरताओं ने, दिली के घर-घर में जाना पड़ेगा, और इनको विरोध करने की आदत पड़ी है, वोट बैंक की पोलिटिक्स करने की आदत पड़ी है, हम दारा 370 हटाते हैं, वो कहते हैं, मत हटाओ, मत ह मुझे बताओ वहीया, धारा 370 हटानी चाहिया, नहीं अदरे जो अदरी जहें, जवीर जबूलो हटानी चाहिया, नहीं अदरी। कस्वीर भारत माता का अभिनंग बनना चाहिए नहीं बनना चाहिए मोदी जी ने 1378 यह इसका विरोध करें हमने कहा त्रिपल तलाख खटा दो दुनिया के कई मुस्लिम देशों में त्रिपल तलाख नहीं है मुस्लिम माता और बेनों पर अत्याचार हो रहा है उनके मानव अधिकार का हनन हो रहा है यह कह रहे हैं नहीं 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 त्रिपल तलाख मत हताईए राहूल वावया उलधूल स्टेटमेंट दे देते हैं प्रियंकाजी मैदान में आ जाती है अभी अभी कहती है कि मैं दंगाईयों के साथ हूँ जिन्होंने दंगा कराए उनके घर पर जाकर उनको कहूंगी कि आपका कोई दोस्त नहीं मित्रो मुझे बताओ आप सब टिपल तलाख हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए जोर से बोलो हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए ये कॉंग्रेस पार्टी राम जन्म भुमी को बहुत समय से रोप कर रखी थी कॉर्ट पे विरोध करती थी सुप्रीम कॉर्ट ने एक फैसला दिया कि तीन मैने के अंदर राम जन्म भुमी बननी पर मंदीर बनना चाहिए परमित्रो देश के करोरो लोगों के दुनिया के करोरो लोगों की उचाएज़ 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 दुनिया के करोरो लो दुटिया के करोरों लोगों की हिच्चा थी कि जहां भगवान श्री राम का जन्म हुआ था उसी इस्तान पर भव्य राम मंदिर का निर्मान होना चाहिए मुझे बताओ मित्रों होना चाहिए या नहीं होना चाहिए जोर से बोलो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए एक कॉंग्रेस पार्टी इसका भी विरोज कर रही है मित्रो पुल्वामा उरी और पुल्वामा में पाकिस्तान के आतंकवादियों ने हमला किया हमारे जवान सहीद हो गए नरेंद्र मोदी जी ने एस्ट्राइक करी सर्दिकल स्ट्राइक करी पाकिस्तान के घर में गुज़कर आतंकवादियों का खुर्दा खुर्दा भुला और राहूल बाबा राहूल बाबा विरोज कर रहे हैं केजरी वालदी साबिती मांग रहे हैं मुझे बताओ भईयो, air strike और surgical strike करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? सुनाई नहीं पड़ता है, जोड से बोलो, होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? भित्रो, यह अपनी वाट बैंक की politics के लिए, surgical strike और air strike करने की ना बोलते हैं. एक Congress Party और आप Party वाट बैंक की politics कर रही है, जवाला नहरू University में कुछ पाक तरफी युवानों ने नारे लगाए, भारत तेरे टुकडे होंगे एक हजार, इंसा अल्ला, इंसा अल्ला, हमने उनको जहल की सलाकों के पिछे डाला है. अब ये टुकडे टुकडे गेंग, जो चाहती है, कि ऐसे लोग जो भारत के टुकडे हो, इसका समर्धन करती है, ये टुकडे टुकडे गेंग के सदस्या, स्री केजरी वाल, अभी प्रोसीक्यूशन की परमिस्ण नहीं दे. मित्रो, मुझे कहो, जो भारत माता के टुकडे करने की बात करे, उसको सलाकों के पिछे डालना चाहिए, नहीं डालना चाहिए. मित्रो, अभी अभी अंट में, मोदी जी ने सिटिजन्सिप एमेंडमेंट बिल लाए, इसका भी विरोज किया. मैं आज डिली के कारकरदाओं को कहना चाहता हूँ, सारे दली भाईयों बेनों के घर पर जाएए, सारे सीख भाईयों बेनों के घर पर जाएए, सारे सरनार्थी भाईयों बेनों के घर पर जाएए, कि मोदी जी पाकिस्तान और भंगलादेश से आये हुए, दली, सीख, हि हिंदु सब सरनार्थियों को नागरिक्ता देना चाहते है पर दलित विरोधिक केजरिवाल और दलित विरोधिक कॉंघ्रेस-पार्टी इसका विरोध करेंगी मुझे बताओ जो वहाँ से प्रताडी धोकर आये हैं उनको नागरिक्ता देनी चाहिए या नही देनी चाहिए जोड ते बोलो देनी चाहिए या नही देनी चाहिए आप इसके समर्धन में हो या नहीं हो मित्रो भारतिय जंटा पार्टी ने एक टोल फ्री नंबर चालू करा है यहां कितने लोग मोबाईल के साथ आए जरा मोबाईल उपर करिए सब लोग करें मोबाईल उपर निकालिए जरा सब लोग निकालिए मैं एक नंबर दो बार बोलूँगा दस अंका नंबर है सबने डायल करना है मैं बोलता हूँ आप बोलिए और जन संपर्क में भी जहा जहा जा रहे है वहीं से वो नंबर डायल करना है मैं नंबर जोर से बोलता हूँ आठ आठ छे छे दो आठ आठ छे छे दो डायल कर दीजिए हो गया मैं फीर से एक बार बोलता हूँ दस अंका नंबर है दो बार आठाट छे छे दो आएगा दोनों भार दबना है आठ आठ छे छे दो आठ आठ छे छे दो दबा दिया सब ने तो आपका समर्थन नरेंद्र मोदी जी के पास पहुँच गया है भईया आप से एके साथ हो वो पहुँच गया है इस नंबर के लिए भी इस नंबर के लिए भी कल से अप्पाए फेलाई जा रही है इस नंबर के लिए भी अप्पाए फेलाई जा रही है कि ये नंबर नेट्फलिक्स कोई चैनल है उसी का नंबर था मित्रों मैं साफ कर देना चाहता हूँ ये नंबर कभी भी नेट्फ्लिक्स चैनल का नहीं था ये सुद्ध रुप से CA के समर्थन में भारतिय जन्ता पार्टी का नंबर है नरेंद्र मोदी का समर्थन करने का नंबर है आप गुम्रा हों मताईगे भाईयो वेनो मैं आज आपके अध्यक से नाते आप सभी से कुछ मांगने आया हूँ मुझे बताओ आप मैं आप से कुछ मांगना चाहता हूँ आप दोंगे या नहीं दोंगे बताओ जरा पहले जोर से बोलो दोगे या नहीं दोगे मित्रवात दिल्ली के सभी कारे करता है उनका मैं आखवान करना चाहता हूँ के चुनाव सभाव से नहीं लड़ना है ये सुभाव रेलियों से नहीं लड़ना है ये चुनाव बड़े बड़े होल्डिंग और पोस्टर से नहीं लगना है ये जरूर लगेंगे मोधी जी भी सभा करेंगे नड़ा जी भी करेंगे राधना जी नितिन जी भी करेंगे मगर मैं आपके अध्य से नाते हर एक महले में जाकर ग्रूप मिटिंग करने की सुरुआज करूँगा हर एक घर को संपर करने की सुरुआज करूँगा आप बताओ आप बताओ आप लोग भी हर घर में जाकर नरेंद्र मोधी जी का संदेश पहुचाओगे जड़ा जोर से बोलो पहुचाओगे केजरिवाल के जूट का परदाफास करोगे राहूल बाबा की देश विरोधी निच्यों को उजागर करोगे जो नरेंद्र मोधी जी ने दिल्ली के लिए किया है वो बताओगे केजरिवालती ने जो दोखा दिया है उसको बताओगे बीच साल से सरकार नहीं बनिये हमारी